Hello everyone, welcome to botany student. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mushroom bed prepration के बारे में। किस तरह से हम अपने mushroom की बेड को जब वो प्रिपेयर कर सकते हैं अलग अलग मटेरियल से, like rice straw, maize straw, banana leaf और sugarcane trash से। सबसे पहले हम बात करते हैं mushroom bed फाउंडेशन के बारे में कि जो फाउंडेशन है वो किस तरह की होनी चाहिए mushroom bed की। जो फाउंडेशन है हमारे पास bedding material की, वो सॉइल भी हो सकती है, कंक्रीट भी हो सकती है, वुडन बेंच भी हो सकती है। फाउंडेशन का मतलब कि नीचे हम थोड़ा सा बेस उसको बनाएंगे, क्योंकि हम डायरेक्टली ग्राउंड लेवल पे उसको नहीं रखेंगे अपने mushroom के जो भी हमारे पास बेडिंग होगा। A soil foundation is made by, जो हम सॉइल फाउंडेशन बनाएंगे वो सेम उसी तरह से बनाएंगे जिस तरह से हम गार्डन में प्लॉट बनाते हैं, ठीक है। उसकी हाइट रखेंगे ट्वेल्व सेंटीमीटर ग्राउंड लेवल से। It is surrounded by canal of thirty centimetre, उसकी विड्थ होनी चाहिए फिफ्टी सेंटीमीटर वो डीप होना चाहिए। The earth excavated from the canal is use to elevate the foundation. जो विड्थ है हमारे पास फाउंडेशन की वो फोर्टी फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए और लेंथ होनी चाहिए वन मीटर या ज़्यादा। Production in plastic bag should also use commercially. आजकल तो ज़्यादातर जो है प्लास्टिक बैग्स को हम जो है वो यूज़ कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं, पहला bedding material है हमारे पास rice straw के बारे में। Thoroughly dry long rice straw को हम जो ज़्यादा प्रेफर करते हैं। Properly prepare straw produce a better yield of mushroom compare to the yield when care is not taken to provide a strong base. जब उसमें जितनी ज़्यादा हम उसकी केयर करेंगे, जितना अच्छा उसको हमें बेस प्रोवाइड करेंगे, उतनी ही अच्छी हमारे पास प्रोडक्शन होती है, यील्ड होती है। The straw are bundle to a size of about eight centimetre diameter. पहले हम straw को जो है बंडल बनाएंगे, एट सेंटीमीटर का डाया रखेंगे, टाई कर देंगे उनको मिडल से अबैका ट्विन और एनी गुड सब्सटीट्यूट। कट करेंगे uniform length of forty five centimetre and soaked in water for three hour. इस तरह से लेंगे, बीच में से कट कर देंगे, वाटर में उसको सोक कर देंगे। सोक जो straw बंडल होगा उसको जो है क्रॉस वाइज साइड हम जो है जैसे एक ही साइड को दूसरा ही साइड को इस तरह से जो है रखते जाएंगे लेंथ बाय लेंथ। और if the butt end place on, अगर हमारे पास एक का एंड इस तरफ को है दूसरे का इधर को, एस इस तरह से हमें जो है क्रिस क्रॉस वाइज उसको रखना है, ठीक है। तो the manner of arrangement is continue until four to six layer are made. Four to six layer इसी तरह से हमें बनानी है। About two forty bundle are need for six layers. Four metre along bed, four metre bed के लिए हमें बस टू फोर्टी बंडल्स की जरूरत होती है। Each layer must be pressed firmly to make the surface level and should be water. अच्छे से उसको प्रेस करना है और उसको वाटर देना है। Simultaneously with the bed preparation, several crumbed newspaper are soaked in a container with three G M of urea per gallon of water. अब हमें जो न्यूज़पेपर को डिप कर देना है, ठीक है। थ्री ग्राम यूरिया लेना है गैलन ऑफ वाटर में। जो फर्टिलाइज्ड पेपर है उसको प्लांटेड करना है along with the mushroom spawn और सीड। जहाँ पे हमने mushroom के स्पॉन या सीड जो प्लांट करने हैं जब बेड में है तो उसके साथ इसको जो है mushroom स्पॉन के साथ इसको भी प्लांट करना है। The mushroom spawn and soak paper are first disturb on the top of the layer in thumb size pieces. अब इससे होता क्या है, वो इसको मॉइस्चर प्रोवाइड करता है। और जब हम वाटरिंग जब हम वाटर देते हैं स्टार्टिंग के डेज़ में तो जो हमारे mushroom स्पॉन होते हैं वो टूटते नहीं है, उनके ऊपर कोई भी निशान नहीं होता, ठीक है। The planting are 8 to 5 centimeter from the edge of the straw are used. One half bottle of spawn is appropriated to plant one layer. एक हाफ बॉटल जो है एक लेयर में डाल देनी है। The spawn is buried with the paper 4 centimeter deep in the layer. Same procedure हमें बार बार जो है रिपीट करते रहना है रिमेनिंग लेयर्स में। जैसे उसमें जो है सीड्स डाले, फिर हमने जो है न्यूज़पेपर को फिल किया, फिर से हमें जो बंडल्स रखने हैं, फिर न्यूज़पेपर डालना है, सीड्स डालने, इस तरह से हम इसको रिपीट करते रहना है। उसको कहता है banana leaf as bedding material. Banana leaf को भी हम ड्राई banana leaves लेंगे या जो कि ड्राई हो चुके हैं लेकिन हैंग है प्लांट के ऊपर। आर गैदर, उनको गैदर कर लेना, कट कर लेना uniform length of 45 centimetre bundle in a diameter of 8 centimetre and soaked in water for 3 to 4 hour. Leaf bed is made in a manner uh, much the same as that used for straw. That is, bundle are laid side by side crosswise on the bed foundation. जैसे हमने rice straw में किया, एक के ऊपर एक जो क्रिस क्रॉस मैनर में रख देना है, वाटर देना है, प्रेस करना है और प्लांट करना है। 4 और 6 layer bed are constructed depending on the season. The leaf bed also require the elevated plastic sheet on a bamboo frame immediately after planting. अब जो हमारे पास लीफ बेड है उनको हमें उसमें क्या चाहिए होता है, एलिवेटेड प्लास्टिक शीट जो बैम्बू फ्रेम, जैसे ही हम उसको प्लांट करेंगे उसमें स्पॉन। उसको आता है maize. Maize straw as a bedding में जो मेज हस्क है या स्टॉक है उसको हम कट कर देंगे, 4 सेंटीमीटर उसकी लेंथ रखेंगे। Cob are crush to approximately 0.5 से 4 सेंटीमीटर तक उसको कट कर लेना है। Each of the residue was then soaked in excess water for 12 hour. उसको सोक कर देना है जो हमारे पास रेजिड्यू आएगा। वाटर को जो है सेम प्रोसेस उसको ड्रेन आउट कर देना है, सन ड्राई करना है 1 आवर के लिए to obtain maize residue substrate. In treatment with supplement हमें जो है eight four, eight hundred forty gram rice bran लेने हैं। Add mix each substrate was bag into 1 kilogram lots using 33 into 18 centimetre heat resistant polythene bag. Heat resistance polythene bag में हमें ऐड कर देना है। Polyvinyl chloride pipe were used to shifting the spot on the bag and these were sterilized at 100 degrees Celsius for 4 hours in a metal drum over naked frame and were allowed to cool before use. Polyvinyl chloride pipe हमें लेनी है, उसको हमें जो स्टेरिलाइज करना है और कूल करना है और फिर उसको यूज़ करना है हमें। पॉलीविनाइल जो हमारे पास पाइप है हम उसको लेंगे वहाँ पे स्पॉट जो बैग है उसमें स्पाउट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद आता है हमारे पास sugarcane trashes as bedding material. The straw used as a substrate was first chopped into small pieces of 5 to 6 centimeter length. For various combination, the respective straw were thoroughly mixed in a portion of 1 ratio 1 of dry weight basis.
जो चॉप्ड straw है उसे हमें ओवरनाइट के लिए स्टॉक कर देना है, ठीक है। सोक मतलब भिगो कर रख देना है गिनी बैग में fresh water for a period of forty to eighteen hour depending upon the water holding capacity of the straw. उसकी ज़्यादा है वाटर होल्डिंग कैपेसिटी तो हम उसे कम टाइम के लिए भी सोक करके रख सकते हैं। The excess water was allowed to drain off, फिर से उसी तरह से वाटर को लो, मतलब ड्रेन ऑफ कर देना है। सबस्ट्रेट को पास्चराइज करना है steam at eighty degree Celsius one hour के लिए। कूल करना है सबस्ट्रेट को। It was filled in polythene bags at the rate one K G dry weight per bag. Before filling, fill करने से पहले हमें बैग को डिसइनफेक्ट करना है टू परसेंट फॉर्मलिन सोल्यूशन से। जो स्पॉन है वो डन करेंगे लेयर मेथड में at rate two percent on the wet weight basis. After inoculation, the polythene bag was tied, labeled and perforated at 20 to 25 point with the help of sterilized pin for aeration. अब क्या करना है, पॉलीथीन बैग लेने, उसमें इनको जो है लेयर बाय लेयर फिल करना है sugarcane ट्रैशेस को, उसके बीच में सीड्स को यानी स्पॉन्स को हमें डालते रहना है। और जो बैग है उसमें जो है स्टरलाइज पिन से जो है वो होल्स करने हैं ताकि एयर जो है क्रॉस होती रहे। अब लास्ट टॉपिक जो है वो है केयर ऑफ द बेड। अगर हम जितनी ज़्यादा केयर करेंगे उतनी अच्छी हमें यील्ड मिलती है। No water should be given for the first five day after the bed preparation. First five days तक हमें कोई वाटर नहीं देना। During the dry season the bed may be water gently but generally on the six और सेवन डे आफ्टर प्लांटिंग। अगर आपके पास यानी कि जो ड्राई सीजन है उसमें हमें जो है उसको पानी देना है, लेकिन वो भी हमें फाइव डेज के बाद ही देना है। Once a day until the mushroom pin head have develop. हमें जो वाटर देना है सिक्स और सेवन डे देना है आफ्टर प्लांटिंग, जब उसके पिन हेड डेवलप हो जाएंगे। During the rainy season the bed may not need further watering और at least not as much as during dry months. ज़्यादा वाटर उसको नहीं देना है, वाटर का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है क्योंकि नहीं तो वो जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है हमारी crop. Water is applied more along the side of the bed in the rainy season. Side में जो है क्योंकि साइड वाला रीजन जो है वो ड्राई हो जाता है एज कंपेयर टू सेंटर वाला रीजन। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा mushroom bed prepration के बारे में। इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.